ब्रज यात्रा करने वाले जीव पर माया नहीं करती शासन, रमेश बाबा। बरसाना से शुरू हुई चौरासी कोस की ब्रजयात्रा, गहवरवन में लिया ब्रजयात्रा का संकल्प। आस्था के जन समुंदर में डूबे नजर आए श्रद्धालु। बरसाना बृषभान नंदनी के धराधाम से शुरू हुई ब्रज चौरासी कोस की 38 दिवसीय राधा रानी ब्रज यात्रा का शुभारंभ शुक्रवार को ब्रज के विरक्त संत रमेश बाबा के सानिध्य में गहवरन में संकल्प लेकर प्रारंभ हो गई है। ब्रज यात्रा में करीब बारह हजार श्रद्धालुओं का समागम है, जबकि गहवरन के पीछे यात्रा ने अपना पहला पड़ाव डाला है। ब्रज यात्रा बरसाना में दो दिन तक पड़ाव करेगी, जबकि यात्रा में सर्वाधिक वेस्ट बंगाल के लोग यात्रा कर रहे हैं। यात्रा के पहले दिन श्रद्धालुओं ने राधा कृष्ण के लीला स्थलों के दर्शन कर अपने आप को कृतार्थ किया। गहवरवन से शुरू हुई ब्रज चौरासी कोस की 38 दिवसीय राधा रानी ब्रज यात्रा की शुरुआत विरक्त संत रमेश बाबा के सानिध्य में प्रारंभ हो गई है। ब्रज यात्रा पड़ाव स्थल में सुबह करीब छह बजे रमेश बाबा के अनुयायियों द्वारा सभी श्रद्धालुओं को गौमूत्र देकर संकल्प दिलाया कि यात्रा के दौरान गौ सेवा, यमुना मुक्ति अभियान तथा गांव-गांव सफाई अभियान करेंगे। पिछले 31 वर्षों से चल रही ब्रज यात्रा में अनेकों विदेशी भक्त भी भाग ले रहे हैं। ब्रज चौरासी कोस की यात्रा की शुरुआत सन 1988 में पहली बार ब्रज के विरक्त संत रमेश बाबा ने राधा रानी की प्रेरणा से शुरू की थी। उस समय यात्रा में करीब 200 लोग हुआ करते थे, लेकिन अब ब्रज यात्रा में करीब पंद्रह हजार श्रद्धालु भाग लेते हैं। रमेश बाबा द्वारा श्रद्धालुओं को ब्रज यात्रा निःशुल्क कराई जाती है। वहीं यात्रा में लोगों के लिए खाने पीने व दवा आदि चीजों का भी निःशुल्क वितरण होता है। जहां एक और ब्रजवासियों को दाल रोटी प्रसाद के रूप में दिया जा रहा है, तो वहीं बंगाली भक्तों को पुलाव और खिचड़ी भी दी जा रही है। संत रमेश बाबा ने कहा कि जो मनुष्य जीवन में एक बार ब्रज चौरासी कोस की यात्रा कर ले तो उसका जीवन धन्य हो जाता है। वो सभी पापों से मुक्त होकर परम ब्रह्मा में लीन हो जाता है। चौरासी कोस की ब्रज यात्रा करने वाले जीव पर कभी भगवान की माया का प्रभाव नहीं पड़ता है। ब्रज यात्रा के पहले दिन श्रद्धालुओं ने आठ किलोमीटर पैदल चलकर मानगढ़, विलासगढ़, दानगढ़, जयपुर मंदिर, राधा रानी मंदिर, मोरकुटी, सांकरी खोर, माहेश्वरी सर, मानपुर आदि के लीला स्थलों के दर्शन किए। बरसाना में ब्रज यात्रा का दो दिवसीय पड़ाव मान मंदिर के पीछे है। यात्रा में सुबह से लेकर शाम तक श्रद्धालुओं द्वारा हरि नाम सा कीर्तन किया जा रहा है, तो वहीं शाम को साध्वी श्री जी शर्मा द्वारा यात्रा करने वाले सभी लोगों को ब्रज यात्रा तथा दर्शन स्थली का महत्व बताया जा रहा है। मान बिहारी के सानिध्य में चलेगी ब्रज यात्रा। बरसाना राधा रानी ब्रज यात्रा में सभी श्रद्धालु ठाकुर मान बिहारी जी के डोले के सानिध्य में चौरासी कोस की यात्रा करेंगे। भगवान मान बिहारी जी के श्री विग्रहों को डोला में विराजमान कर उन्हें अड़तीस दिवसीय ब्रज यात्रा कराई जाती है। शनिवार को राधा रानी ब्रज यात्रा के द्वितीय पड़ाव के चलते श्रद्धालु 14 किलोमीटर पैदल चलकर बरसाना के ऊंचा गांव, सुलोकर, ब्रजेश्वर, रावल वन, पाडार वन, वृषभान।
कुंड, चित्रा सखी, चिकसोली, धोनी कुंड, माताजी गौशाला आदि तीर्थ स्थलों के दर्शन करेंगे।
आपका नाम?
सुनील सिंह।
ये ब्रज चौरासी कोस की जो यात्रा है, इस विषय में आप क्या जानकारी देना चाहते हैं?
ये राधा रानी वार्षिक ब्रज यात्रा है। इसका कर्ता धर्ता पूज्य श्री रमेश बाबा जी हैं, जिन्होंने सन 1988 में प्रारंभ करी थी। उससे ये प्रतिवर्ष चल रही है और इसमें संपूर्ण भारतवर्ष के और भारतवर्ष के नहीं, बांग्लादेश के, नेपाल के, अमेरिका, यूके, कई अन्य देशों के लोग भी इसमें आते हैं और कर चौरासी कटे चौरासी का संकल्प लेके और संपूर्ण ब्रज की ये परिक्रमा करते हैं। अड़तीस दिवसीय ये अब की बार सीमा परिक्रमा है, जिसमें प्रतिदिन चौदह पंद्रह किलोमीटर के आसपास चलना होगा और शाम को जहाँ जहाँ लीला स्थली जो जो लीला स्थली का दर्शन करते हैं, शाम को उन लीला स्थलियों का आ, कथा के माध्यम से इनको सबको बताया जाएगा कि वो जो लीला स्थली पे जहाँ आप गए थे वो भगवान कृष्ण ने बालकाल में द्वापर युग में उस जगह पर ये लीला करी थी। और सुबह साढ़े छः बजे के आसपास ये प्रारंभ हो जाती है और चार पाँच घंटे पैदल चलने के बाद में अगले मुकाम पर पहुंच जाएगी और वहाँ इनका दोपहर का भोजन होगा, फिर दिन में ये आराम करेंगे, शाम को भोजन होगा, रात्रि को फिर सत्संग होगा। निरंतर हरिनाम संकीर्तन और आनंद की अनुभूति महसूस करेंगे सब ब्रजवासी, ब्रजयात्री। ये कार्यक्रम
लगभग कितने यात्री इस बार जो है यात्रा में अभी तक शामिल हो चुके हैं?
ये अभी तक जो रजिस्ट्रेशन हुआ है लगभग साढ़े आठ हज़ार लोगों का हो चुका, जिसमें अभी मान मंदिर और मान मंदिर के जो कार्यकर्ता हैं यात्रा के वो बाकी हैं।
आज किस किस जगह का जो है दर्शन कराया गया?
आज यहाँ से मान मंदिर, श्री जी मंदिर, दानगढ़, बिलासगढ़, सांकरी खोर, माहेश्वरी कुंड, गहवर कुंड और माताजी गौशाला प्रथम चरण और द्वितीय चरण, उसके बाद पड़ाव पर पहुंची है।
ये जो यात्री आए हुए हैं बाहर से श्रद्धालु, इनके लिए क्या क्या व्यवस्थाएं की गई हैं?
इनके लिए सुबह बाल भोग चाय की व्यवस्था है, दोपहर को भोजन की है, शाम को भोजन की है। बीच में इन्हें किसी भी तरह का स्वास्थ्य संबंधी कोई अगर परेशानी होती है उसके लिए हमने यहाँ औषधालय की भी व्यवस्था रखी है।